नमस्कार दोस्तों मेरी चैनल में आप सबका स्वागत है आज के इस वीडियो पर हम बात करेंगे मुंबई पूरे एक्सिडेंट के बारे में चैनल को सब्स्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए और साथ ही बगल में बेल आइकन को भी दबा दिये चलिए सुरू करते हैं मुंबई पूरे एक्सिडेंट होते रहता है तो चलिए कल जो एक्सिडेंट हुआ उसके बारे में हम वीडियो साजा करते हैं जैसे कि आपको वीडियो पर देख रहा होगा, पीछे एक कार आ रही है, बहुत तेज गती से खड़ी ट्रक से टक रही है, और पीछे एक ट्रक था उसके उपर चड़ गया, हलाकि देखा जाए तो कार और ट्रक दोनों की गती काफी चाहता थे, दोनों रैस ड्राइविंग क तो है ही, साथ ही खड़ी ट्रक भी एक बहुत बड़ा फैक्टर है, अगर वो खड़ी ट्रक नहीं होती तो कार आराम से किनारे निकल जाती है, यह देखिए, जैसी ही कार आगे बढ़ती है, किनारे जाती है, अचानक से वो बेक ठुक जाती है, उस ट्रक से और वो पीछे जो कि इस तरीके से रेस डाइविंग कर रहा है इस पर आपके section पर जहा पर काफी जाधा टरफिक एक बात दोस्तों बतातों कि गाड़े में जो तीन लोग बैठे से सारे मारे गए अकसर हर दिन यही एकचिड़न्ट होते हैं भारत के बहुत सारे हाईवे मैं भी इसका research का पार्ट रहा हूँ इस subject पर मैंने भी research की है accident analysis black spot identify करना बहुत जरूरी है भारज जरसे देश के लिए हर दिन लोग मारे जाते हैं आसा करता हूँ दोस्तों ये आपको analysis अच्छा लगा होगा तो मिलते हैं अगले interesting video में thank you very much